हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका My Pharma Tips YouTube channel पर। आज हम वीडियो में Coldinic Syrup के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले। Coldinic Syrup का मेनली यूज सर्दी की समस्या दूर करने में किया जाता है। आइए उस सिरप के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं। ये सिरप कैसे काम करता है, क्या इस्तेमाल होता है, इस सिरप के क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, इस सिरप से जुड़े सभी सवाल के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वेल फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही हेल्थ और मेडिसिन से जुड़े वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एस्टेरिज्म फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये सिक्सटी एम एल का सिरप आपको मेडिकल स्टोर पर नब्बे रुपये में मिल जाएगा। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। बात करते हैं सिरप में मौजूद कंटेंट के बारे में। Coldinic Syrup में ईच फाइव एम एल कंटेंट में phenylephrine hydrochloride I P five M G, chlorpheniramine maleate I P two M G यह कंटेंट समाविष्ट है। यह कंटेंट इस सिरप के पाँच एम एल में समाविष्ट है। इसमें मौजूद फेनिलेफ्रिन एक नेजल डिकंजेस्टेंट है जो छोटी ब्लड वेसल को संकुचित करता है और बंद नाक और नाक जाम होने की स्थिति में राहत देता है। इसमें मौजूद क्लोरफेनिरामाइन एक एंटी एलर्जिक ड्रग है जो एलर्जी के लक्षणों को कम करके उनमें राहत देता है। बात करते हैं इस सिरप के uses के बारे में। doctor इसे किन किन समस्याओं में इस्तेमाल करते हैं। इस सिरप का मेनली यूज़ एलर्जी की समस्या दूर करने में, बहती नाक की समस्या दूर करने में, नाक बंद होने की समस्या दूर करने में, लगातार छींक आने की समस्या दूर करने में, आंखों से पानी आने की समस्या दूर करने में, सर्दी, जुकाम, इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए doctor इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। इस सिरप के अन्य यूज जानने के लिए आप अपने doctor या फार्मासिस्ट से संपर्क कर सकते हैं। आपके doctor उनके अनुभव से इस सिरप का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। बात करते हैं इस सिरप के डोसेस के बारे में। आप अपनी समस्या अपने doctor को बताकर इस सिरप का dose उनसे निश्चित कर ले। याद रखें दोस्तों, इस सिरप का dose आपके बच्चे की उम्र और वजन पर निर्धारित रहता है, इसलिए आप अपने बच्चों की समस्या अपने doctor को बताकर इस सिरप का dose उनसे निश्चित कर ले। दो से पाँच साल के बच्चे ये सिरप ढाई एम एल दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं। छः से बारह साल के बच्चे ये सिरप पाँच एम एल दिन में दो से तीन बार अपने doctor के सलाह के अनुसार ले सकते हैं। साइड इफेक्ट इस सिरप के इस्तेमाल से होना दुष्परिणाम। यदि आपके बच्चों को इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो उन्हें बताए कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि उन्हें बताए कि कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप तुरंत अपने doctor से संपर्क करें। इस सिरप के इस्तेमाल से उन्हें उल्टी, मितली, सिर दर्द, चिंता, बेचैनी, पेट दर्द ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं।
प्रिकॉशन, इस सिरप को यूज़ करते समय सावधानियाँ। अगर आपके बच्चों को इस सिरप के इस्तेमाल से कोई साइड इफेक्ट होता है या फिर उन्हें सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आप इस सिरप का यूज़ ना करें। अगर आप अपने बच्चों को पहले से ही कोई अन्य सिरप, मेडिसिन, एंटीबायोटिक दे रहे हो तो उसकी सूचना अपने डॉक्टर को अवश्य दे। इस वजह से इस सिरप का ड्रग इंटरेक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। अगर आपके बच्चों को लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई अन्य समस्या है तो उसकी सूचना भी अपने डॉक्टर को अवश्य दे। इस सिरप को इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छी तरह से शेक करें, इसे अच्छी तरह से हिलाएं और बाद में ही अपने बच्चों को दे। इस सिरप को अपने मन से अपने बच्चों को ज़्यादा दिन तक न पिलाएं, जब तक आपके डॉक्टर ने कहा है तब तक ही इसे पिलाएं। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और My Pharma Tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें। उस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसिन रोज मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.